Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 20 JULY से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। बीते दिनों आसियान समिट 2020 का 36वां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया था? करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर था हनोई। देखिए, हनोई के अंदर ही ये 36वां एडिशन इसका संपन्न हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला अपडेट है आपका, हाल ही में किसने रिकॉर्ड 8वीं बार सिल्वर स्टोन में formula one British grand prix 2021 जीती है? तो ये जीती है लुइस हैमिल्टन ने। देखिए, यहाँ पे ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स की बात हो रही है, जो कि यहाँ पर किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने जीती है, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला अपडेट यहाँ पर देख लीजिएगा अपना। भारत के मंत्रियों, विपक्षी नेताओं और पत्रकारों तथा सरकारी अधिकारियों और वैज्ञानिकों पर निगरानी रखने के लिए किस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है? तो इसका नाम है पेगासस। देखिए, पेगासस जो स्पाईवेयर है ये अभी काफ़ी चर्चा में रहा है हमारे इंडिया सहित अन्य देशों में भी। यहाँ पर सबसे पहले तो इस पेगासस के बारे में हम बात करेंगे कि पेगासस क्या है। देखिए, पेगासस जो है एक स्पाईवेयर है जिसे कि एनएसओ कंपनी द्वारा एक मतलब कि एक फर्म है एनएसओ, इसके एनएसओ ग्रुप, इसके द्वारा इसको बनाया गया है। यहाँ पर इसमें अगर आप देखते हैं तो एक cyber intelligence for global security and stability, ये जो स्पाईवेयर है ये कंपनी का दावा है कि ये मुख्यतः गवर्नमेंट एजेंसीज को दिया जाने का वाला एक सॉफ्टवेयर है, एक स्पाईवेयर है, जो कि उनको अपने मतलब कि देश में टेररिज्म, जो आतंकवाद है, जो क्राइम है, उनको ख़त्म करने के लिए इसको उपयोग में लाए जाने के लिए इसको बनाया गया है। यानी कि सीधी सी बात हम भाषा में बात करें तो कोई भी सरकारी, जैसे कि भारत की बात करें तो भारत जो है इसको खरीद कर जो आतंकवाद है और जो क्राइम हो रहा है उनको ट्रैक करके उसको कम करने के लिए इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकता है। तो मुख्यतः गवर्नमेंट एजेंसी के लिए बनाया गया। लेकिन अभी यहाँ पर चर्चा में रहा है कि इसके ज़रिए जो है भारत के कई दिग्गज जो नेता हैं, जो साइंटिस्ट हैं, ठीक है, और जो मतलब कि पत्रकार है, उनके फ़ोन को टैप करके, हैक करके उनकी जो निजी जानकारी है उनको हैक किया जा रहा है। ये न्यूज़ यहाँ पे अभी सामने आई है। तो इसलिए इस पर जो यहाँ पर ये पेगासस है ये यहाँ पर अभी चर्चा में रहा है, इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए, और एनएसओ ग्रुप के द्वारा इसको विकसित किया गया है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देख लीजिएगा, किस फिल्म की फ्रांसीसी निर्देशक जूलिया डुकॉर्नो पिछले 28 वर्षों में कांस फिल्म फेस्टिवल में पाल्मे डी और जीतने वाली पहली महिला निर्देशक बनी है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर टाइटन।
देखिए यहाँ पर टाइटन मूवी का नाम तो आप सभी ने सुना ही होगा, ठीक है, काफ़ी फेमस चर्चित हॉलीवुड मूवी थी और इसकी जो निर्देशक थी वो कौन थी, जूलिया डुकार्नो, ठीक है। और यहाँ पर इनको हाल ही में ये जो कांस फिल्म फेस्टिवल हो संपन्न हुआ है उसमें पाल्मे डिओर पुरस्कार मिला है और 28 वर्षों में ये पुरस्कार जीतने वाली ये पहली महिला निर्देशक बन गई है, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए कांस फिल्म फेस्टिवल की यहाँ पे बात हो रही है, जिसके जो लिस्ट है विजेताओं की वो यहाँ पर ज़रूर डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। मैंने यहाँ पर आपको बता दिया टाइटन जो है इसको यहाँ पर पाल्मे डिओर अवार्ड दिया गया है जो जूलिया डुकार्नो है इसके लिए, ठीक है। इसके अलावा दूसरा जो अवार्ड है वो है ग्रैंड पिक्स टाई का, ये इस बार दिया गया है। एक तो दिया गया है ए हीरो के लिए जो असगर फरदाई है इनको दिया गया है, और दूसरा दिया गया है जो कंपार्टमेंट नंबर सिक्स है इसके लिए जूहो कुसोन मेनन को दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जो है ये दिया गया है किसको, लेओस कैरेक्स एनेट को दिया गया है। और जो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड है ये दिया गया है यहाँ पर worst person in the world के लिए जो रिनेट रिंसवे है इनको दिया गया है। इसके अलावा बेस्ट एक्टर का अवार्ड यहाँ पर जो दिया गया है वो दिया गया है नित्रम के लिए जो कालेब लैंड्री जोन्स है इनको दिया गया है। तो ये और भी काफ़ी सारे हैं इस लिस्ट में, लेकिन जो टॉप है जो मोस्टली पूछे जाते हैं बेस्ट डायरेक्टर, एक्ट्रेस, एक्टर और जो पाल्मे डिओर इसका सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसके अलावा ग्राम ये जो है आप तीन चार जो अवार्ड है ये आपको ध्यान रख लेने, ठीक है। चलिए ये हो गया कांस फिल्म फेस्टिवल के अवार्ड्स की लिस्ट हमने डिस्कस कर ली है यहाँ पे जो अभी संपन्न हुए हैं। उसके बाद में देखिए अगला जो अपडेट है अपना वो है आरबीआई के पूर्व गवर्नर विमल जालान ने हाल ही में कौन सी एक नई पुस्तक लिखी है, ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो आपका करेक्ट आंसर होगा द इंडिया स्टोरी. देखिए इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट बुक है। यहाँ पर आरबीआई के पूर्व गवर्नर जो विलम, विमल जालान है इन्हीं के द्वारा इसको लिखा गया है द इंडिया स्टोरी को, जिसका कवर पृष्ठ आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए इस पुस्तक की अगर बात करते हैं इसमें क्या मेंशन किया है, क्या दर्शाया है इन्होंने, तो इस पुस्तक के आर्थिक इतिहास पर केंद्रित है, मतलब कि जो भारत का आर्थिक इतिहास है वो ही इस पुस्तक के अंदर दर्शाया इन्होंने। इसका उद्देश्य भारत की राजनीति अर्थव्यवस्था के विषय के लिए उदाहरण प्रदान करना है। और यहाँ पर देखिएगा हम बात कर रहे हैं विमल जालान की। इनसे पहले भी जो है इन्होंने कुछ और पुस्तकें जो है प्रकाशित कर रखी है, उनके नाम भी आपको ध्यान रख लेना है। जिसमें पहला नाम है यहाँ पर है इंडिया देन एंड नाउ, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो ऑलरेडी पूछी गई है एक एग्जाम में। दूसरा यहाँ पर नाम है एक पुस्तक का, वो है इंडिया अहेड। ये दो पुस्तकें आपको ऑलरेडी ध्यान रखनी है, इनके लेखक भी यहाँ पर विमल जालान है। और एक नई जो पुस्तक आई इनकी द इंडिया स्टोरी, जिसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, बशर असद हाल ही में चौथी बार किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो करेक्ट आंसर होगा सीरिया के। सीरिया के चौथी बार ये राष्ट्रपति चुने गए हैं बशर असद, इतना आपको ध्यान रखना है। बाकी सीरिया की बात यहाँ पर की है तो बशर अल असद यहाँ पर प्रेसिडेंट जो मैंने आपको बता दिया है, और दमस्कस यहाँ पर इसकी क्या है, कैपिटल है। और इसके जो मतलब कि करेंसी है वो क्या है, सीरियन पाउंड इसकी करेंसी मुद्रा है। ठीक है, अगला अपडेट, भारत के जयनगर से किस देश के कुर्था के बीच 18 जुलाई को रेलगाड़ी परिचालन का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये किया गया है जो नेपाल का कुर्था है और जो भारत का जयनगर है, इसके बीच में हाल ही में इस ट्रेन का ये ट्रायल सफल परीक्षण मतलब सफलतापूर्वक किया गया है। देखिए यहाँ पर इसके बारे में ज़रूर डिटेल्स में बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। देखिए हाल ही में क्या हुआ है, जो भारत नेपाल मैत्री रेल परियोजना थी, ठीक है, उसी के तहत प्रथम चरण में अमान परिवर्तन 34.50 किलोमीटर लंबाई है जयनगर कुर्था जो नेपाल में है कुर्था, वो रेलखंड लगभग 619 करोड़ रुपए के अनुमानित लागत वाली जो जयनगर बिजलपुर बर्दीबास जो उनहत्तर पॉइंट आठ किलोमीटर रेल परियोजना है उसी का एक हिस्सा है। समझ में आया? देखिए यहाँ पर अभी एक रेल परियोजना जो भारत नेपाल मैत्री रेल परियोजना है उसके तहत टोटल जो है जयनगर, बिजलपुरा और बर्दीबास, इसकी लंबाई है उनहत्तर पॉइंट जीरो आठ किलोमीटर। ये एक पूरी पूरी परियोजना है और उसी परियोजना में से एक जो हिस्सा है वो है जयनगर कुर्था। ये एक पहला चरण इसका, इस पूरी परियोजना का जो अभी कंप्लीट हुआ है और इसका जो है इस जो ट्रायल है वो सफलतापूर्वक किया गया है। हाल ही में जयनगर कुर्था तक ट्रेन परिचालन का ये सफल परीक्षण हुआ है, जिसमें लगभग 110 किलोमीटर की गति से जो है इस परीक्षण को सफलतापूर्वक किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। इस परियोजना के पहले चरण में जैसा कि मैंने आपको बता रहा हूँ, बिहार के मधुबनी जिले के जो जयनगर स्टेशन है उसको नेपाल के कुर्था से जोड़ा जाएगा। तो ये इसका फर्स्ट चरण है। उसके बाद में इसके बिजलपुरा को जोड़ा जाएगा, फिर बर्दीबास को जोड़ा गया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से टोटल ये उनहत्तर पॉइंट जीरो आठ किलोमीटर लंबी रेल परियोजना है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चलिए अगला अपडेट यहाँ पर देखिएगा, जुलाई 2021 में भारत के सबसे बड़े एक्वेरियम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है अहमदाबाद, गुजरात के अंदर। ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है, गुजरात में। चलिए अगला अपडेट यहाँ पर देखिएगा, तालिबान हमलावरों द्वारा मारे गए भारतीय फोटो पत्रकार दानिश सिद्दीकी किस समाचार एजेंसी से जुड़े हुए थे? देखिए मैंने आपको कल बता दिया था दानिश सिद्दीकी के बारे में पूरा का पूरा डिटेल्स। यहाँ पर एक कल एक पॉइंट छूट गया था, उसको यहाँ पर इस यहाँ पर जरूर डिस्कस करेंगे क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। ये राइटर्स के जो मतलब कि समाचार एजेंसी है उसी के ये जुड़े हुए थे, उसी से जुड़े हुए थे, इतना आपको ध्यान रखना है। ये पॉइंट हमारा छूट गया था कल, इसलिए यहाँ पर हमने इसको डिस्कस किया। बाकी दानिश सिद्दीकी के बारे में कल हमने काफ़ी सारा डिस्कशन किया था, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, जुलाई 2021 में एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग एपेक के नेताओं की मेजबानी किस देश ने की है? तो ये की है न्यूजीलैंड ने। देखिए एपेक की जो नेताओं की जो हाल ही में जो हुई है, जो बैठक हुई है, उसकी मेजबानी यहाँ पर न्यूजीलैंड के द्वारा की गई है। एपेक की यहाँ पर मैंने बात की है, थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। एपेक जो कि एक एशिया प्रशांत क्षेत्र में मुक्त व्यापार तथा व्यवहारिक सहयोग को प्रोत्साहित करने के लिए एक महत्वपूर्ण अंतर सरकारी मंच है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? सिंगापुर में। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर जो है कहाँ है? सिंगापुर में। बाकी ये सदस्यों की लिस्ट है, आप चाहे तो देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, ओलंपिक लॉरेल के दूसरे विजेता कौन बने हैं? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका मोहम्मद यूनिस जो है हाल ही में ओलंपिक लॉरेल के दूसरे विजेता बन गए हैं, इतना आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है, इन्होंने अभी रिसेंटली घोषणा की है, जो बांग्लादेशी नोबेल शांति पुरस्कार विजेता हैं मोहम्मद यूनिस, ये टोक्यो खेलों में ओलंपिक लॉरेल प्राप्त करेंगे, जो अभी तेईस तारीख को जो इनका उद्घाटन होगा ओलंपिक खेलों का, उसके दौरान, ठीक है। और ये दूसरी बार जो है, ये दूसरा लॉरेल जो प्राप्त करने वाले दूसरे व्यक्ति होंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, इनको जो ग्रामीण बैंक है उनका जनक भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। 1980 में इन्होंने ग्रामीण बैंक की स्थापना की थी मोहम्मद यूनिस ने, इतना आपको ध्यान रख लेना, ठीक है। बाकी ओलंपिक लॉरेल की बात करें तो पाँच साल पहले जो है खेल के माध्यम से संस्कृति, शिक्षा, शांति, विकास प्रयासों को मान्यता देने के लिए इसको शुरू किया गया था। और 2016 में पहली बार जो ये जीता था वो जीता था केन्या के जो पूर्व ओलंपियन है किप किनो, इनको ये दिया गया था पहली बार। जो यहाँ पर ओलंपिक लॉरेल है ये पहली बार इनको दिया गया था, ठीक है। और दूसरी बार यहाँ पर मोहम्मद यूनिस को दिया गया है, इतना सा आपको ध्यान रखना है। बाकी नेक्स्ट अब जो आज की क्विज है इसका यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि पुष्कर सिंह धामी निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं, ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। जो भी करेक्ट आंसर है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।